आज के वीडियो का टॉपिक है add Google Drive files to Notion automatically. सिखाने वाला हूं कि कैसे आप अपने Google Drive में अपलोड होने वाली न्यू फाइल्स की डिटेल्स सेव करवा सकते हैं अपने notion के एक पर्टिकुलर डेटाबेस में। जी हाँ, पॉसिबल है। इसके लिए हम ऑटोमेट कर देंगे Google Drive को notion से। देन क्या होगा, जैसे ही हम कोई न्यू फाइल अपलोड करेंगे हमारे Google Drive के अंदर, तुरंत उस फाइल का नाम, उस फाइल की डाउनलोडेबल यूआरएल सेव हो जाएगी हमारे notion के एक पर्टिकुलर डेटाबेस में। कैसे ऑटोमेशन को सेट करना है, प्रोसेस जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो में।
सबसे पहले अपने ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com, सामने आ जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना फ्री अकाउंट बना चुका हूँ, दैट्स वाई मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूँगा एक्सेस नाउ पर। एक्सेस नाउ पे क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करके अपने वर्कफ्लो को मैं एक नाम दे दूंगा। मैं एक सिंपल सा नाम दे देता हूँ Google Drive to Notion। ठीक है, मैंने नाम दिया है Google Drive to Notion। आप चाहें तो कुछ और नाम दे सकते हैं। एक बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की। दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं integration में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मीन्स डू दिस, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है मेरा, मैं चाहता हूं कि मेरे Google Drive के किसी फोल्डर में जब भी मैं कोई न्यू फाइल अपलोड करूं या फिर ऐसी नॉर्मली कोई न्यू फाइल अपलोड कर दूं तो ऑटोमेटिकली उस फाइल का नाम और साथ ही साथ उस फाइल की डाउनलोडेबल यूआरएल मेरे notion की इस टेबल में, है ना, जैसे कि आप देख रहे हैं इस बेस में जिसका नाम है notion Automation, यहाँ पे फाइल नेम ऐड हो और यहाँ पे लिंक ऐड हो जाए। ओके, तो ऐसा ऑटोमेशन मैं चाहता हूँ। ऐसा ऑटोमेटिकली कराने के लिए ट्रिगर एप्लीकेशन में हमें सबसे पहले चूज़ कर लेना होगा हमारे Google Drive को। उसके बाद ट्रिगर इवेंट में हमें चूज़ करना होगा न्यू फाइल को, देन कनेक्ट पे क्लिक करेंगे, देन ऐड न्यू कनेक्शन पे, then sign in with Google पे, देन अपना गूगल अकाउंट चूज़ कर लेंगे जिस गूगल अकाउंट के Google Drive को हम कनेक्ट करना चाहते हैं। नीचे स्क्रॉल करके कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. जैसा कि आप देख रहे हैं कनेक्टेड है। अब मैं जैसे ही क्लिक करूंगा सेव एंड सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे तो रिसेंटली जो भी फाइल अपलोड की गई होगी मेरे Google Drive अकाउंट में उससे रिलेटेड डिटेल्स मेरे सामने आ जाएंगी। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे डिटेल्स आ गई हैं मेरे सामने, है ना। तो नीचे आके मैं चेक कर लेता हूँ क्या क्या डिटेल्स हैं, है ना। तो यहाँ पे सारी मतलब लिंक्स वगैरह जो सारी डिटेल्स आ गई है। मैं अभी आपके सामने एक न्यू फाइल आपको अपलोड करके दिखाता हूँ, उसके बाद हम चेक करेंगे कि उससे related details Pabbly Connect capture करता है कि नहीं। तो यहाँ पे मेरे पास एक इमेज पड़ी है जिसका नाम है हैप्पी रिपब्लिक डे वन, ठीक है। तो इसको मैं अपलोड कर देता हूँ अपने Google Drive पे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं अपलोड हो रही है, है ना, अपलोड कंप्लीट हो गया है सक्सेसफुली, है ना। तो एक बार मैं रिफ़्रेश कर लेता हूँ अपलोड करने के बाद, है ना, रिफ़्रेश कर लिया है। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे अभी तुरंत ये इमेज हमने अपलोड कर दी है, कुछ इस तरह की ये इमेज है, ओपन करके मैंने आपको दिखा दी है।
अब मैं आता हूँ Pabbly Connect पे और save and send test request पे दोबारा क्लिक करता हूँ। देन अब हम कंफर्म करेंगे कि ये जो इमेज हमने अभी अपलोड करी उससे रिलेटेड डिटेल्स कैप्चर होती हैं कि नहीं। यस, यहाँ पे रिस्पॉन्स अगेन हमें रिसीव हो गया है और जैसा कि आप लोग देख रहे हैं हमारे सामने डिटेल्स हैं सारी की सारी, है ना। यहाँ पे अब हम ऊपर आ जाते हैं तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे नेम के अंदर हमें मिल गया फाइल का नाम जो कि क्या था, हैप्पी रिपब्लिक डे, है ना। ओरिजिनल फाइल नेम भी हमारे सामने है और यहाँ पे फोटो लिंक वगैरह सारी की सारी डिटेल्स हमारे जो है सामने है, है ना। तो वेब व्यू लिंक जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे हमारे पास है देखने के लिए। Then web content link, okay, तो उसके बाद ये मिल गई हमें वेब कंटेंट लिंक। इसको हम कॉपी करके एक न्यू टैब में ओपन करके देखते हैं कि ये लिंक हमें कहाँ लेके जाती है। ओके, तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, सिंपली एक न्यू टैब में ओपन करता हूँ। सिंपल यहाँ पे मैंने एक न्यू टैब में ओपन करा इस लिंक को, तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं एक इमेज डाउनलोड हो गया है। ओपन करके देख लेता हूँ, है ना, फोटोज़ में जाके। ओके, तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं वही सेम टू सेम इमेज है। तो इसका मतलब ये है कि कनेक्शन एकदम प्रॉपर वर्क कर रहा है Google Drive और Pabbly Connect के बीच में। अब मैं चाहता हूँ कि Pabbly Connect के पास ये जो डिटेल्स रिसीव हुई हैं, जैसे कि ये डाउनलोडेबल लिंक और साथ ही साथ फाइल नेम, ये दोनों डिटेल्स मेरे notion में यहाँ पे इस टेबल के अंदर ऐड हो जाए, यहाँ पे नाम ऐड हो जाए, यहाँ पे लिंक ऐड हो जाए। ओके, तो ऐसा मैं चाहता हूँ, ऐसा हर बार ऑटोमेटिकली हो। ऐसा करवाने के लिए आपको क्या करना है, वो आगे की प्रोसेस बताने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ कि यहाँ पे जैसे कि आप ले, दे, आप लोग देख रहे हैं एवरी टेन मिनट्स लिखा हुआ है, this trigger will check for new data in every ten minutes. मतलब कि आप ऑटोमेशन जब सेट कर लेंगे, ऑटोमेशन सेट करने के बाद आप जाके अपने Google Drive में कोई न्यू फाइल अपलोड करेंगे तो आपको तुरंत जाके चेक नहीं करना है notion के अंदर कि वहाँ पे डिटेल्स ऐड हुई कि नहीं, आफ्टर टेन मिनट्स करना है, क्योंकि यहाँ पे साफ-साफ लिखा है कि दस मिनट के बाद आपको जो है हर दस मिनट में ये जो ट्रिगर है ये चेक करता है डेटा, न्यू डेटा के लिए। ओके, तो आपको तुरंत जाके चेक नहीं करना है, दस मिनट का वेट करना है, उसके बाद जाके notion के अंदर डेटा चेक करना है। अभी मैंने manually save and send test request पे क्लिक किया था, दैट्स वाई तुरंत एक सेकंड के अंदर हमारे सामने डिटेल्स आ गई, लेकिन ऑटोमेटिकली जब ये प्रोसेस होगी तो हर दस मिनट में होगी। चलिए अब आगे की प्रोसेस क्या है, हमें आना है हमारी एक्शन एप्लीकेशन में और यहाँ पे चूज़ कर लेना है notion को। सर्च किया, चूज़ कर लिया notion को। देन उसके बाद एक्शन इवेंट में हम चूज़ करेंगे क्रिएट डेटाबेस आइटम को। ओके, देन उसके बाद कनेक्ट पे क्लिक करेंगे कनेक्शन के लिए, देन ऐड न्यू कनेक्शन पे, देन कनेक्ट विथ notion पे। देन उसके बाद ही हमसे एक्सेस मांगेगा तो हम एक्सेस दे देंगे। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. Okay, है ना, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ये लोड हो रहा है। ओके, तो यहाँ से मैं एक्सेस दे देता हूँ, सेलेक्ट पेजेस पे क्लिक करूँगा और सारे के सारे पेजेस सेलेक्ट करके यहाँ पे अलाउ एक्सेस पे क्लिक कर दूंगा। ओके, तो यहाँ से एक्सेस मिल जाएगा। ऑथराइजेशन सक्सेसफुल हो गया। जैसा कि आप देख रहे हैं कनेक्टेड है मेरा notion Pabbly Connect से। और यहाँ से अब हमें डेटाबेस सेलेक्ट कर लेना है। तो ये कुल चार पांच डेटाबेस है मेरे notion के अकाउंट में, इनमें से एक डेटाबेस है notion ऑटोमेशन। ओके, यही वाला notion ऑटोमेशन वाले डेटाबेस को मैं चूज़ कर लूँगा क्योंकि उसी के अंदर मैं डेटा ऐड करवाना चाहता हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं चूज़ करने के बाद यहाँ पे लिंक, फाइल नेम, कंटेंट के ऑप्शंस आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे मैंने इन दोनों का तो जो है बनाया हुआ है, इन दोनों के तो कॉलम्स यहाँ पे बनाए हुए हैं, दैट्स वाई यहाँ पे शो हो रहे हैं। कंटेंट जो है यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट जो है ऐड होता है हर वाली, हर प्रोसेस में, तो इसको आप इग्नोर कीजिएगा, है ना। तो यहाँ पे लिंक और फाइल नेम हमें ऐड कर देना है, दोनों हमें ऊपर मिल चुकी हैं with the help of Google Drive Pabbly Connect. Okay, है ना। यहाँ पे हमें जो है लिंक सबसे पहले ऐड कर देनी है। तो ऐड करने के लिए हम एक टेक्निक का यूज़ करेंगे जिसको हम कहते हैं मैपिंग। मैपिंग में हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा एक्शन एप्लीकेशन में बहुत ही ईजीली ऐड कर सकते हैं। कैसे ऐड कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। जस्ट आपको ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करना होता है, नीचे आपकी ट्रिगर एप्लीकेशन का ऑप्शन आता है, क्लिक कीजिए उसके ऊपर, सारा डेटा ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको फाइंड करना है लिंक। ओके, तो जैसे कि मैंने आपको ओपन करके दिखाई थी कौन सी वाली link, web content link. Okay, तो ये वाली लिंक आपको क्लिक करके यहाँ पे मैप कर देनी है। ये जो प्रोसेस मैंने अभी करी इसी को मैपिंग कहते हैं। जितनी ईजी और सिंपल है उतनी ही इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि नेक्स्ट टाइम जब कोई new person, sorry new person बोल रहा हूँ, जब हम कोई न्यू फाइल अपलोड करेंगे हमारे Google Drive के अंदर, तो ऑब्वियस सी बात है उस फाइल का जो डाउनलोडेबल लिंक होगा वो डिफरेंट होगा। हर फाइल का लिंक डिफरेंट होता है क्योंकि, ओके, तो यहाँ पे अभी मैंने ये लिंक मैप किया है, तो अगली बार क्या होगा, जो भी फाइल का लिंक होगा ऑटोमेटिकली वो लिंक मेरी इस ब्लैंक फील्ड में आके ऐड हो जाएगा, मैप हो जाएगा, क्योंकि ये लिंक मैंने अभी मैप किया है। That's why mapping is important. ठीक है, इसी तरह से फाइल नेम में मैप कर देता हूँ। यहाँ पे मैं सर्च करूँगा टाइटल। ओके, तो टाइटल से नहीं आएगा, नेम से सर्च करता हूँ। ओके, तो यहाँ पे ये मिल गया हमें नेम। ठीक है, तो क्लिक करके यहाँ पे हमने फाइल नेम ऐड कर दिया। देन अब सिंपली क्लिक करेंगे सेव एंड सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे, तुरंत एक सेकंड में आप देख पाना यहाँ पे सक्सेसफुली रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया और हमारे सामने यहाँ पे डिटेल्स ऐड हो चुकी हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, ये रहा फाइल नेम और ये रही जो लिंक। ओके, जो लिंक थी वो, इस लिंक को कॉपी करके एक न्यू टैब में ओपन करके देख लेता हूँ ये वही लिंक है या नहीं। ओके, तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ये वही लिंक है। इसको ओपन करने के बाद फ़ोटो डाउनलोड हो जाता है और वही सेम टू सेम फ़ोटो है। तो यहाँ पे इस डेटा की प्रेजेंस बता रही है कि हमारा जो ऑटोमेशन है वो सक्सेसफुली सेट हो गया। हमें वापस आना है Pabbly Connect पर, जस्ट सेव पे क्लिक कर देना है और अब हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ये पूरी प्रोसेस अब ऑटोमेटिकली होगी। क्या होगा ऑटोमेटिकली, अब जब भी मैं Google Drive के अंदर जाके कोई न्यू फाइल अपलोड करूंगा तो आफ्टर टेन मिनट्स उस उस फाइल का नाम और उस फाइल की डाउनलोडेबल यूआरएल मेरी इस notion के डेटाबेस में, जिसका नाम है notion ऑटोमेशन, ऐड हो जाएंगी खुद ब खुद मेरी इन्वॉल्वमेंट के बिना। तो जब तक ये वर्कफ्लो ऑन है, ये प्रोसेस ऑटोमेटिकली चलती ही रहेगी। तो ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में।
अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट आता है या फिर आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं या फिर आप मुझसे या मेरी टीम से बात करना चाहते हैं तो यहाँ दी गई लिंक पे, जैसा कि आप देख रहे हैं Pabbly फॉर्म का यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, यहाँ पे आप अपने क्वेश्चंस, क्वेरीज जो भी आपको पूछना है वो आप पूछ सकते हैं। सेकंड थिंग, अगर आपको Pabbly Connect की प्राइस जाननी है तो इस लिंक पे जाके चेक कीजिए। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thank you.